हेलो एवरीवन, Adhyayan Kaksh में आप सभी का स्वागत है। तो जैसा कि आप देख सकते हो कि आज हम साइंस की जो 10th class की NCERT है उसे रिवाइज करेंगे। तो चलिए बिना किसी देरी से आज की वीडियो को शुरू करते हैं।
इसमें सबसे पहले हम बात करेंगे केमिकल रिएक्शंस की और इक्वेशंस की। तो हम जान लेते हैं कि केमिकल रिएक्शंस होते क्या है। तो जब भी कोई केमिकल चेंज होता है तो हम कहते हैं कि वहाँ पे क्या है, केमिकल रिएक्शन हुआ है। अब हम यह कैसे पता लगाएं कि कहीं पे केमिकल रिएक्शन हुआ है या नहीं हुआ है? तो जब भी किसी की स्टेट में चेंज होता है या फिर कलर में चेंज होता है या फिर कहीं पे गैस इवॉल्व होती है या फिर टेम्परेचर में चेंज आता है, तो मतलब कि वहाँ पे क्या है, केमिकल रिएक्शंस हुआ है। ये जो फिनोमिना है, ये जो चीज़ें हैं, ये आपको ये बताती है कि कहीं पे केमिकल रिएक्शन हुआ है या फिर नहीं हुआ है। अब जब भी किसी सब्सटेंस पे कोई केमिकल चेंज हो रहा होता है, मतलब कि या तो उसकी स्टेट चेंज हो रही है या तो फिर उसमें क्या है, उसका कलर चेंज हो रहा है, मतलब कोई ना कोई केमिकल चेंज आ रहा है। और जब भी कोई केमिकल चेंज आएगा तो क्या होगा, एक नया सब्सटेंस फॉर्म होगा। तो जो सब्सटेंस जो है केमिकल चेंज के अंदर होता है, मतलब कि जिसके ऊपर केमिकल चेंज हो रहा होता है, उन सब्सटेंसेस को हम क्या कहते हैं, रिएक्टेंट्स कहते हैं। और जो नया प्रोडक्ट वहाँ पे फॉर्म होता है, मतलब कि जो नया सब्सटेंस वहाँ पे बनता है, उसे हम प्रोडक्ट कहते हैं। अब यहाँ पे आप देख सकते हो कि जब मैग्नीशियम जो है वो ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करता है तो हमें एक नया प्रोडक्ट मिलता है जो है मैग्नीशियम ऑक्साइड। तो यहाँ पे क्या है, जो मैग्नीशियम और ऑक्सीजन है ये आपकी रिएक्टेंट है, और जो नया प्रोडक्ट फॉर्म हो रहा है यानी कि जो मैग्नीशियम ऑक्साइड है वो आपका प्रोडक्ट है। अब जब भी हम किसी केमिकल इक्वेशन की बात करते हैं तो वहाँ पे एक और बात का ध्यान देना होता है कि जब भी हम कोई केमिकल रिएक्शन लिखते हैं तो उसमें राइट हैंड साइड में जो आपके एलिमेंट होते हैं और जो लेफ्ट हैंड साइड पे आपके एलिमेंट होते हैं, इनकी जो एटम की जो संख्या होगी वो क्या होगी, बराबर होगी। मतलब कि दोनों तरफ क्या होंगे, इक्वल नंबर ऑफ एटम होंगे। फॉर एग्जाम्पल जैसे यहाँ पे मैग्नीशियम का एक एटम है तो आपकी राइट हैंड साइड यानी जो प्रोडक्ट वाली साइड है वहाँ मैग्नीशियम के एटम की जो संख्या होगी वो कितनी होगी, वन होगी। यदि आपके दोनों तरफ जो नंबर ऑफ एटम है वो दोनों तरफ आपके बराबर हैं तो इसका मतलब है कि आपकी जो ये इक्वेशन है ये क्या है, बैलेंस्ड है। और यदि ये जो नंबर है यानी जो मतलब कि जो नंबर ऑफ एटम है एलिमेंट के प्रोडक्ट और रिएक्टेंट वाली साइड, यदि ये दोनों बराबर नहीं है तो इसका मतलब है कि आपकी जो इक्वेशन है ये क्या है, अनबैलेंस्ड है। अब जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो कि जो रिएक्टेंट वाली साइड है यहाँ पे मैग्नीशियम के एटम की संख्या कितनी है, वन है, और यहाँ पे ऑक्सीजन कितनी है, दो है। लेकिन यदि हम राइट हैंड साइड देखें तो यहाँ पे मैग्नीशियम के एटम वन है और ऑक्सीजन का भी वन है। तो इसका मतलब क्या है कि ये इक्वेशन क्या है, बैलेंस्ड नहीं है, क्योंकि एक तरफ यदि हम देखें तो यहाँ पे ऑक्सीजन के दो एटम है और दूसरी तरफ देखें तो वहाँ पे ऑक्सीजन का एक एटम है। तो यदि केस ऐसा हो कि आपकी इक्वेशन अनबैलेंस्ड हो तो आपको इसे बैलेंस करना पड़ेगा। तो इस इक्वेशन को हम हिट एंड ट्रायल मेथड के थ्रू बैलेंस कर सकते हैं। यदि मैं यहाँ पे टू लिखती हूँ और यहाँ पे भी टू लिख देती हूँ तो अब ये इक्वेशन क्या है, बैलेंस्ड हो गई है। अब आप देख सकते हो कि यहाँ पे भी मैग्नीशियम के दो एटम है, यहाँ पे भी ऑक्सीजन के दो और इस तरफ भी मैग्नीशियम के दो हैं और ऑक्सीजन के दो हैं। तो आप देख सकते हो कि दोनों लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड जो एटम है, नंबर ऑफ एटम है वो कितने हैं, फोर फोर है। दो मैग्नीशियम के हैं और दो ऑक्सीजन के हैं और ये दोनों तरफ बराबर हैं। तो अब आपकी जो इक्वेशन है ये क्या है, बैलेंस हो चुकी है।
नेक्स्ट अब हम बात कर लेते हैं टाइप्स ऑफ केमिकल रिएक्शंस की। इसमें हम डिफरेंट डिफरेंट जो टाइप्स है केमिकल रिएक्शंस के उनके बारे में जानेंगे। तो जो हमारा सबसे पहला टाइप है वो है कॉम्बिनेशन रिएक्शन। कॉम्बिनेशन रिएक्शन ऐसे रिएक्शन होते हैं जिसमें दो या फिर दो से ज़्यादा रिएक्टेंट आपस में रिएक्ट करते हैं और हमें क्या मिलता है, एक सिंगल प्रोडक्ट मिलता है। फॉर एग्जांपल जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो कि जो कैल्शियम ऑक्साइड है जब वो वाटर के साथ रिएक्ट करता है तब हमें कैल्शियम हाइड्रोक्साइड मिलता है। तो आप देख सकते हो कि यहाँ पे जो नंबर ऑफ रिएक्टेंट है वो टू है और हमें जो प्रोडक्ट मिल रहा है वो एक सिंगल प्रोडक्ट मिल रहा है। तो मतलब कि ये क्या है, एक कॉम्बिनेशन रिएक्शन का एग्जाम्पल है। इसमें क्या हो रहा है, दो रिएक्टेंट आपस में रिएक्ट कर रहे हैं और हमें एक सिंगल प्रोडक्ट जो है वो मिल रहा है। इसी के साथ यदि हम एक और एग्जांपल देखें तो जब कार्बन ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करती है तो तब हमें कार्बन डाइऑक्साइड मिलती है। मतलब कि यहाँ पे आप देख सकते हो कि हमारे पास दो रिएक्टेंट है, कार्बन और ऑक्सीजन, जो कि हमें एक सिंगल प्रोडक्ट दे रहे हैं कार्बन डाइऑक्साइड। तो ये भी क्या है, एक कॉम्बिनेशन रिएक्शन का एग्जाम्पल है। तो यहाँ से आपको क्लियर हो गया होगा कि जो कॉम्बिनेशन रिएक्शन है उसमें दो या फिर दो से ज़्यादा रिएक्टेंट क्या करते हैं, आपस में रिएक्ट करते हैं और हमें क्या है, एक सिंगल प्रोडक्ट मिलता है। अभी हमने देखा कि जब कैल्शियम ऑक्साइड यानी जो क्विक लाइम है जब वो वाटर के साथ रिएक्ट करता है तो हमें कैल्शियम हाइड्रोक्साइड यानी कि स्लेक्ड लाइम मिलता है। इस रिएक्शन में जो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड यानी जो स्लेक्ड लाइम हमें मिलता है उसका इस्तेमाल हम वाइट वॉशिंग में करते हैं। आपने देखा होगा कि जब भी हम वॉल्स को वाइट वॉशिंग करते हैं तो उसके दो तीन दिन के बाद क्या होता है, जो वॉल्स होती है उस पर एक शाइनी फिनिश आती है। तो जब भी हम जो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड है उसे हम वॉल पे अप्लाई करते हैं तो वो क्या करती है, कार्बन डाइऑक्साइड के साथ रिएक्ट करती है और दीवार पर कैल्शियम कार्बोनेट की जो लेयर है वो छोड़ देती है। तो आपको पता होना चाहिए कि वाइट वॉशिंग के लिए किस चीज़ का इस्तेमाल किया जाता है और जो रिएक्शन होता है उसके बारे में भी आपको पता होना चाहिए। तो जो वाइट वॉशिंग है उसके लिए स्लेक्ड लाइम यानी जो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड होती है उसका इस्तेमाल किया जाता है।
इसी के साथ एक और इम्पॉर्टेंट पॉइंट है कि जो आपके पास मार्बल होता है उसका केमिकल फार्मूला भी सी ए सी ओ थ्री होता है। नेक्स्ट अब हम बात कर लेते हैं एक्सोथर्मिक रिएक्शन की। तो जो एक्सोथर्मिक रिएक्शन है वो ऐसे रिएक्शन होते हैं जिसमें जब भी जो रिएक्टेंट होते हैं वो रिएक्ट करते हैं और जो प्रोडक्ट फॉर्म होता है तो उस प्रोडक्ट की फॉर्मेशन के साथ क्या होता है, हीट रिलीज होती है, मतलब कि हीट इवॉल्व होती है। तो ऐसे जो रिएक्शन जहाँ पे हीट रिलीज होती है, इवॉल्व होती है, उन रिएक्शंस को हम एक्सोथर्मिक रिएक्शन कहते हैं। जैसे कि आपका बर्निंग ऑफ नेचुरल गैस हो गया, रेस्पिरेशन हो गया, decomposition of vegetable matter into compost हो गया, ये सभी आपके एक्सोथर्मिक रिएक्शन के एग्जाम्पल हैं, क्योंकि इन सब में क्या है, बहुत ज़्यादा हीट इवॉल्व होती है। नेक्स्ट अब हम बात कर लेते हैं डीकम्पोजिशन रिएक्शन की। तो डीकम्पोजिशन रिएक्शन ऐसे रिएक्शन होते हैं जहाँ पर कोई सिंगल रिएक्टेंट जो है वो टूटता है और हमें सिंपलर प्रोडक्ट देता है। फॉर एग्जाम्पल आप देख सकते हो कि जब फेरस सल्फेट को हीट किया जाता है तो तब हमें कौन-कौन से सिंपलर सब्सटेंसेस मिलते हैं, वो है फेरिक ऑक्साइड, सल्फर डाइऑक्साइड और सल्फर ट्राइऑक्साइड। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि हमारे पास जो रिएक्टेंट है वो एक सिंगल रिएक्टेंट है और जब हमने इसको हीट किया तो हमारे पास प्रोडक्ट की फॉर्म में कितने सिंपलर जो है प्रोडक्ट हमें मिले हैं। इसी के साथ एक और एग्जाम्पल है कि जब हम कैल्शियम कार्बोनेट को हीट करते हैं तो तब हमें कैल्शियम ऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड मिलते हैं और ये भी आपका डीकम्पोजिशन रिएक्शन का एक एग्जाम्पल है, क्योंकि यहाँ क्या हो रहा है, एक सिंगल रिएक्टेंट जो है वो टूट रहा है और हमें क्या है, सिंपल सब्सटेंसेस ऐसा प्रोडक्ट वो दे रहा है। और ये जो आपका कैल्शियम ऑक्साइड है इसे लाइम या फिर क्विक लाइम भी कहते हैं और इसका इस्तेमाल जो है सीमेंट की मैन्युफैक्चरिंग में किया जाता है। और आपका ये जो ये वाला रिएक्शन है जहाँ पर कैल्शियम कार्बोनेट से हमें क्या मिलता है, क्विक लाइम मिला है, ये वाला रिएक्शन आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये बहुत सारी इंडस्ट्रीज़ में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। और ऐसे रिएक्शन यानी ऐसे डिकम्पोजिशन रिएक्शन जिनमें कि हीटिंग का इस्तेमाल हो रहा है, मतलब कि हम हीट का इस्तेमाल कर रहे हैं उसको ब्रेक डाउन करने के लिए, तो उसे हम थर्मल डिकम्पोजिशन भी कहते हैं। इसी के साथ हमारे पास एक और एग्जाम्पल है कि जब भी सिल्वर क्लोराइड को धूप में रखा जाता है यानी सनलाइट में रखा जाता है तब क्या होता है, उसका कलर ग्रे हो जाता है। तो ऐसा होता है सिल्वर क्लोराइड की डिकम्पोजिशन की वजह से। मतलब कि जब भी हम सिल्वर क्लोराइड को हम धूप में रखेंगे, सनलाइट में रखेंगे, तो जो सिल्वर क्लोराइड है उसकी डिकम्पोजिशन हो जाती है सिल्वर और क्लोरीन में। इसी के साथ जो आपका सिल्वर ब्रोमाइड है वो भी आपका सिल्वर क्लोराइड की तरह ही रिएक्ट करता है। मतलब कि जब भी हम सिल्वर ब्रोमाइड को जो है वो सनलाइट में रखते हैं तो क्या होता है, उसकी डिकम्पोजिशन हो जाती है और हमें क्या मिलता है, सिल्वर और ब्रोमीन मिलते हैं। इसी के साथ ये जो आपके रिएक्शन है ये आपके ब्लैक और वाइट फोटोग्राफी में इस्तेमाल किए जाते हैं। तो आपको पता होना चाहिए कि ब्लैक और वाइट फोटोग्राफी में कौन से रिएक्शन जो है वो यूज़ किए जाते हैं।
अभी तक हमने डिकम्पोजिशन रिएक्शन के जितने भी एग्जाम्पल देखे तो हमने देखा कि कुछ रिएक्शंस में हमने क्या किया था, उन्हें हीट प्रोवाइड करवाई थी और इन वाले केस में हमने क्या किया था, उन्हें सनलाइट की प्रेजेंस में रख दिया था। ठीक है, तो मतलब है कि जो डिकम्पोजिशन रिएक्शन है उन्हें क्या चाहिए होती है, एनर्जी चाहिए होती है। या तो वो एनर्जी हीट की फॉर्म में होगी या तो फिर वो लाइट की फॉर्म में होती है, लेकिन उनको क्या है, एनर्जी चाहिए होती है। फिर क्या होता है, जो रिएक्टेंट होता है वो टूट जाता है और हमें क्या है, प्रोडक्ट मिलते हैं। तो ऐसे रिएक्शन जहाँ पे एनर्जी क्या है, एब्जॉर्ब होती है, मतलब कि एनर्जी देनी पड़ती है, उन रिएक्शन को हम क्या कहते हैं, एंडोथर्मिक रिएक्शन कहते हैं। दूसरा हमने एक और चीज़ पढ़ी थी, एक्सोथर्मिक रिएक्शन। एक्सोथर्मिक रिएक्शन ऐसे रिएक्शन होते हैं जहाँ पे हीट क्या है, इवॉल्व होती है, मतलब कि एनर्जी रिलीज होगी, हीट क्या है वो रिलीज होगी। तो क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि जो डिकम्पोजिशन रिएक्शन है वो किस तरह के रिएक्शन है। तो जो डिकम्पोजिशन रिएक्शन है वो कैसे रिएक्शन है, एंडोथर्मिक रिएक्शन है। आई होप कि आपको ये क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट अब हम बात कर लेते हैं डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन की। तो जैसा कि नाम से पता लग रहा है डिस्प्लेसमेंट मतलब कि किसी चीज़ की क्या है, डिस्प्लेसमेंट हो रही है, कोई चीज़ क्या है, डिस्प्लेस हो रही है। तो जैसा कि आप एग्जांपल में देख सकते हो कि यहाँ पे आपका आयरन जब कॉपर सल्फेट के साथ रिएक्ट करता है तो जो आयरन है वो कॉपर को क्या है, रिमूव कर देता है, वहाँ से उसे डिस्प्लेस कर देता है और हमें क्या मिलता है, फेरस सल्फेट और उसके साथ कॉपर जो है हमें मिलता है। तो ऐसे जो रिएक्शन होते हैं इन रिएक्शन को हम क्या कहते हैं, डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन कहते हैं। सिमिलरली अब हमारे पास एक और एग्जांपल है कि जब हम जिंक को कॉपर सल्फेट के साथ जो है रिएक्ट करवाते हैं तो जो जिंक है वो कॉपर को क्या है, डिस्प्लेस कर देता है और हमें क्या मिलता है, जिंक सल्फेट मिलता है। और सिमिलर केस हम लेड के साथ भी देख सकते हैं। तो इन रिएक्शन में क्या होता है, इन रिएक्शन में ऐसा होता है कि जो ज़्यादा रिएक्टिव एलिमेंट होता है वो लेस रिएक्टिव एलिमेंट को क्या है वो डिस्प्लेस कर देता है। यहाँ पे जो आपका जिंक और आयरन है वो कॉपर से ज़्यादा रिएक्टिव है, इसलिए उन्होंने क्या किया है, कॉपर को वहाँ से डिस्प्लेस कर दिया है, मतलब कि कॉपर को उसके कंपाउंड से डिस्प्लेस या फिर रिमूव कर दिया है। नेक्स्ट अब हमारे पास है डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। तो डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन ऐसे रिएक्शन होते हैं जहाँ पर कि आपके पास जो रिएक्टेंट होते हैं उसमें क्या होता है, एक्सचेंज ऑफ आयंस होता है। जैसा कि आप इस एग्जांपल में देख सकते हो कि जब सोडियम सल्फेट आपका बेरियम क्लोराइड के साथ रिएक्ट करता है तो तब हमें बेरियम सल्फेट और सोडियम क्लोराइड मिलता है। तो आप यहाँ रिएक्टेंट वाली साइड देख सकते हो, जहाँ पे पहले सोडियम था अब वहाँ पे बेरियम है, और जहाँ पे पहले बेरियम था अब वहाँ पे क्या है, आपका सोडियम है। तो इनमें क्या हुआ है, आपस में एक्सचेंज ऑफ आयंस हुआ है। तो ऐसे रिएक्शंस को हम क्या कहेंगे, ऐसे रिएक्शन को हम कहेंगे डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। नेक्स्ट अब हम बात कर लेते हैं ऑक्सीडेशन और रिडक्शन की। तो जब भी किसी रिएक्शन में किसी सब्सटेंस में जब ऑक्सीजन गेन होती है और जो हाइड्रोजन है वो लूज करता है, तो मतलब कि वहाँ पे ऑक्सीडेशन हो रही है और जो सब्सटेंस है वो ऑक्सीडाइज हो रहा है। दूसरी तरफ यदि किसी रिएक्शन में कोई सब्सटेंस जो है वो ऑक्सीजन को लूज कर रहा है और हाइड्रोजन को गेन कर रहा है, तो मतलब कि वहाँ पे रिडक्शन हो रही है, मतलब कि वो सब्सटेंस जो है वो रिड्यूस हो रहा है। तो जहाँ पे भी आपका गेन ऑफ ऑक्सीजन और लॉस ऑफ हाइड्रोजन होगा वहाँ पे आपकी ऑक्सीडेशन होगी, और जहाँ पे लॉस ऑफ ऑक्सीजन और गेन ऑफ हाइड्रोजन होगा वहाँ पे आपकी रिडक्शन होगी। तो जैसा कि यहाँ पे एग्जांपल है कि जब कॉपर ऑक्साइड आपका हाइड्रोजन के साथ रिएक्ट करता है तो हमें क्या मिलता है, कॉपर और वाटर मिलते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि जो कॉपर ऑक्साइड है उसने क्या किया है, ऑक्सीजन को लूज़ किया है और हमें क्या मिला है, कॉपर मिला है। तो अब तो मतलब कि यदि इसने ऑक्सीजन को लूज़ किया है तो ऑक्सीजन के लूज़ होने का मतलब है कि यहाँ पे क्या है, रिडक्शन हुई है। दूसरी ओर जो हाइड्रोजन है इसने क्या है, गेन ऑफ ऑक्सीजन किया है, और गेन ऑफ ऑक्सीजन का मतलब है कि यहाँ पे क्या है, ऑक्सीडेशन हुई है। सिमिलरली हमारे पास एक और एग्जाम्पल है जहाँ पर जिंक ऑक्साइड ने कार्बन के साथ रिएक्ट किया है। तो यहाँ पर जो जिंक ऑक्साइड है इसने ऑक्सीजन को लूज़ किया है, तो यहाँ पे जो जिंक ऑक्साइड है उसकी क्या हुई है, रिडक्शन हुई है। दूसरी ओर जो कार्बन है इसने क्या किया है, ऑक्सीजन को गेन किया है, तो यहाँ पे क्या हुई है, ऑक्सीडेशन हुई है। तो जहाँ पर भी ऑक्सीजन का गेन होगा और हाइड्रोजन का लॉस होगा वहाँ पे क्या है, ऑक्सीडेशन होगी, और जहाँ पे ऑक्सीजन का लॉस होगा और हाइड्रोजन का गेन होगा वहाँ पे रिडक्शन होगी। और ऐसे रिएक्शन जहाँ पे ऑक्सीडेशन और रिडक्शन दोनों होते हैं, मतलब कि एक रिएक्टेंट ऑक्सीडाइज हो रहा होता है और दूसरा क्या है, रिड्यूस हो रहा होता है, तो ऐसे रिएक्शन को हम रिडॉक्स रिएक्शन कहते हैं या फिर ऑक्सीडेशन रिडक्शन रिएक्शन भी कहते हैं। नेक्स्ट अब हम बात कर लेते हैं कोरोजन की। तो आपने देखा होगा कि आयरन यानी लोहे की जो चीज़ होती है समय के साथ साथ क्या होता है, उसके ऊपर एक रेडिश ब्राउन कलर की लेयर जम जाती है। उसको हम कहते हैं कि इसके ऊपर जंग लग गई है, रस्ट लग गई है। और जब भी किसी आयरन की चीज़ पर रस्ट लगती है, मतलब कि उसके ऊपर जंग लगती है, तो उसका मतलब होता है कि वो क्या है, डैमेज हो गई है, ख़राब हो गई है। तो उसी तरह से जो और भी मेटल होते हैं वो भी क्या हो जाते हैं, ख़राब हो जाते हैं, डैमेज हो जाते हैं। तो ये जो प्रोसेस होता है ख़राब होने का, डैमेज होने का, इस प्रोसेस को कोरोजन कहते हैं। मतलब कि जब भी कोई मेटल उसके सराउंडिंग के सब्सटेंसेस जैसे कि मॉइस्चर हो गए, एसिड्स हो गए, इनकी वजह से क्या हो जाते हैं, वो डैमेज हो जाते हैं, ख़राब हो जाते हैं। तो ये जो प्रोसेस होता है सारा, इस प्रोसेस को क्या कहते हैं, कोरोजन कहते हैं।
अब जैसे कि जो आयरन है, जब उसकी रस्टिंग होती है, मतलब कि उसके ऊपर जंग लगता है, तो क्या होता है, एक रेडिश ब्राउन कलर की लेयर जो है वो देखने को मिलती है। तो उसी तरह से जो सिल्वर है उसके ऊपर ब्लैक कलर की और जो कॉपर है उसके ऊपर ग्रीन कलर की कोटिंग देखने को मिलती है। नेक्स्ट अब हम बात कर लेते हैं रेंसिडिटी की। तो जब भी जो फैट्स और जो ऑयल्स होते हैं, जब वो ऑक्सीडाइज हो जाते हैं, मतलब कि उनकी ऑक्सीडेशन होती है, तो क्या होता है, उनके जो स्मेल होता है और उनका जो टेस्ट होता है वो चेंज हो जाता है। तो इसी चीज़ को क्या कहते हैं, रेंसिडिटी कहते हैं। इसलिए ऐसे फूड जिनमें कि फैट्स और ऑयल्स होते हैं, उन फूड में ऑक्सीडेशन को प्रिवेंट करने के लिए हम कुछ ऐसे सब्सटेंसेस ऐड करते हैं जो कि ऑक्सीडेशन को क्या करते हैं, प्रिवेंट करते हैं और खाने को क्या है वो बचा लेते हैं। तो ये जो सब्सटेंसेस होते हैं जिनको हम ऐड करते हैं उन्हें एंटीऑक्सीडेंट्स कहते हैं, जो कि खाने को रेनेसिड होने से बचा लेते हैं, मतलब कि उनकी ऑक्सीडेशन नहीं होगी, फिर उनका जो टेस्ट होगा और उनकी जो स्मेल होगी वो ठीक रहेगी। यदि हम उनमें एंटीऑक्सीडेंट ना डालें तो क्या होगा, उनका टेस्ट जो है वो चेंज हो जाएगा। अब जो चिप्स मैन्युफैक्चरर होते हैं वो क्या करते हैं, जो चिप्स के बैग्स होते हैं उसमें नाइट्रोजन गैस को फिल करते हैं ताकि जो चिप्स हैं उन्हें ऑक्सीडेशन से प्रिवेंट किया जाए, मतलब कि उनकी ऑक्सीडेशन ना हो ताकि उनका टेस्ट क्या है वो ठीक रहे। इसी के साथ जो ऑक्सीडेशन का प्रोसेस है इसे कम करने के लिए, धीमा करने के लिए हम एयर टाइट कंटेनर का इस्तेमाल भी करते हैं। मतलब कि यदि हम फूड को क्या करेंगे, एयर टाइट कंटेनर में रखेंगे तो जो ऑक्सीडेशन का प्रोसेस होता है वो धीमा हो जाता है। अब यदि आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो चिप्स मैन्युफैक्चरर होते हैं वो चिप्स के जो बैग्स होते हैं उनमें कौन सी गैस का इस्तेमाल करते हैं, तो इस्तेमाल करते हैं नाइट्रोजन का। और वो किस लिए करते हैं, वो करते हैं ताकि जो चिप्स है उनको ऑक्सीडाइज होने से बचाया जा सके। नेक्स्ट अब हम बात कर लेते हैं एसिड्स, बेसिस एंड सॉल्ट्स की। इसमें सबसे पहले हम बात करेंगे एसिड्स की, यानी अम्लों की। तो जो एसिड्स होते हैं वो टेस्ट में क्या है, खट्टे होते हैं। अब जो आपका कर्ड है, लेमन जूस है, ऑरेंज है, विनेगर है, ये सभी टेस्ट में खट्टे होते हैं क्योंकि इन सब चीज़ों में क्या है, एसिड पाए जाते हैं। और जो एसिड होते हैं वो ब्लू लिटमस को रेड में चेंज कर देते हैं। तो आपको पता होना चाहिए कि ब्लू लिटमस को रेड कौन करता है, तो ब्लू लिटमस को रेड करते हैं एसिड्स। नेक्स्ट अब हम देख लेते हैं कि कौन सा एसिड जो है वो किस चीज़ में पाया जाता है। तो जो आपका एसिटिक एसिड है वो विनेगर में, फॉर्मिक एसिड आंट स्टिंग यानी चींटी के डंक में, सिट्रिक एसिड सिट्रस फ्रूट्स जैसे ऑरेंज, लेमन इन चीज़ों में पाया जाता है। और जो लैक्टिक एसिड है वो कर्ड में, ऑक्सैलिक एसिड स्पिनच और टोमेटो में, एस्कॉर्बिक एसिड आंवला में, टार्टरिक एसिड टैमरिंड, ग्रेप्स और कच्चे आम में पाया जाता है। अब इस चीज़ को आपको अच्छे से लर्न कर लेना है कि किस चीज़ में कौन सा एसिड पाया जाता है, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन भी पूछा जाता है। और जो ऑक्सैलिक एसिड किस चीज़ में पाया जाता है, ये वाला क्वेश्चन ऑलरेडी 2-3 टाइम्स पूछा जा चुका है।
नेक्स्ट, अब हम बात कर लेते हैं बेसिस की। तो जो बेस होते हैं वो टेस्ट में कड़वे होते हैं और यदि हम इसके सॉल्यूशन को अपनी उंगलियों के बीच में रब करते हैं यानी रगड़ते हैं तो ये साबुन की तरह फील होते हैं। इसी के साथ जो बेस होते हैं यानी जो क्षारक होते हैं वो रेड लिटमस को ब्लू में चेंज करते हैं। यदि आपको ये कन्फ्यूज़न होता है कि एसिड और बेस में कौन सा किस लिटमस को चेंज करता है तो हम इसे ऐसे याद रख सकते हैं, एसिड यानी ए, अब ए का जो इमीडिएट नेबर है मतलब कि जो ए से नेक्स्ट वाला लेटर है वो है हमारे पास बी, मतलब कि एसिड क्या है वो ब्लू को रेड में चेंज करता है। तो आपको इसे कैसे याद रखना है, एसिड, एसिड का फर्स्ट लेटर क्या है ए, ए के बाद अब नेक्स्ट लेटर क्या आता है बी, तो हमें याद रखना है कि ए से एसिड, बी से ब्लू, मतलब कि जो एसिड है वो ब्लू लिटमस को किसमें रेड में चेंज करता है। यदि आपको ये याद रहता है तो यहाँ से आप इजीली पता कर लोगे कि जो बेस है वो क्या होगा, रेड को ब्लू में चेंज करेगा। नेक्स्ट, अब हम बात कर लेते हैं इंडिकेटर्स की। तो जो इंडिकेटर होते हैं वो कुछ विशेष प्रकार के सब्सटेंसेस होते हैं जिसका इस्तेमाल इसलिए किया जाता है ताकि हम ये पता कर सकें कि कोई सब्सटेंस एसिडिक है या बेसिक है। मतलब कि यह जानने के लिए कि कोई सब्सटेंस एसिडिक है बेसिक है, इस चीज़ के लिए हम जिस चीज़ का इस्तेमाल करते हैं उसे हम इंडिकेटर कहते हैं। साधारण शब्दों में कहें तो इंडिकेटर का इस्तेमाल यह जानने के लिए किया जाता है कि कोई जो सब्सटेंस है वो एसिडिक है या बेसिक है। अब जो इंडिकेटर है वो दो प्रकार के होते हैं, नेचुरल इंडिकेटर और सिंथेटिक इंडिकेटर। जो नेचुरल इंडिकेटर होते हैं वो हमें नेचर यानी प्रकृति से प्राप्त होते हैं, जैसे कि आपका टर्मरिक हो गया, रेड कैबेज लीव्स हो गया और कुछ फूल जैसे हाइड्रेंजा, पिटूनिया, जेरेनियम, इनकी जो पंखुड़ियाँ होती हैं ये सभी क्या है, नेचुरल इंडिकेटर का काम करती है। दूसरी ओर जो सिंथेटिक इंडिकेटर है वो हमें प्रकृति से प्राप्त नहीं होते हैं। इन्हें क्या होता है, इन्हें हमारे द्वारा प्रिपेयर किया जाता है, मतलब कि लेबोरेटरी में ये खुद प्रिपेयर किए जाते हैं। इसमें हमारे पास फिनॉल्फथेलिन और मिथाइल ऑरेंज आ जाते हैं। और जो फिनॉल्फथेलिन है जब इसे एसिड में ऐड किया जाता है तो यह कलरलेस रहता है और जब इसे बेस में ऐड किया जाता है तो यह क्या है, पिंक कलर का हो जाता है। दूसरा जो मिथाइल ऑरेंज है जब इसे एसिड में मिक्स किया जाता है तो यह रेड कलर शो करता है और जब इसे बेस के साथ मिक्स किया जाता है तो तब यह येलो कलर शो करता है। नेक्स्ट, अब हम बात कर लेते हैं लिटमस की। तो जो लिटमस है एक तरह का नेचुरल इंडिकेटर है यानी कि प्राकृतिक सूचक है और ये सबसे ज़्यादा कॉमन यूज़ किए जाने वाला इंडिकेटर है जिसका इस्तेमाल यह जानने के लिए किया जाता है कि कोई सब्सटेंस एसिडिक है या बेसिक है। इसी के साथ एक और इम्पोर्टेंट पॉइंट है कि जो लिटमस है उसे लाइकेन से एक्सट्रैक्ट किया जाता है। ठीक है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है क्योंकि बहुत सारे एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि जो लिटमस है वो कहाँ से एक्सट्रैक्ट किया जाता है। तो ये एक्सट्रैक्ट किया जाता है लाइकेन से और जो लाइकेन है ये एक प्लांट है जो कि थैलोफाइटा डिवीज़न से बिलोंग करता है।
नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जो लिटमस है यानी जो लिटमस सॉल्यूशन है ये पर्पल कलर का होता है। मतलब कि जो लिटमस सॉल्यूशन जब तक वो एसिडिक या बेसिक नहीं है तब तक वो कैसा होता है, मॉव यानी पर्पल कलर का होता है। और एसिड क्या करते हैं, उसे रेड में चेंज कर देते हैं और जो बेस होते हैं वो क्या करते हैं, रेड को ब्लू में चेंज कर देते हैं। इसके अलावा ऐसे भी सॉल्यूशन होते हैं जो कि लिटमस के कलर को चेंज नहीं करते, मतलब कि ना ही वो रेड का चेंज करेंगे ना ही वो ब्लू का चेंज करेंगे। तो ऐसे सॉल्यूशन को हम कहते हैं न्यूट्रल सॉल्यूशन, जो कि लिटमस का कलर चेंज नहीं करते हैं। नेक्स्ट अब हम बात कर लेते हैं ऑल्फैक्टरी इंडिकेटर की। तो कुछ ऐसे भी सब्सटेंस होते हैं जिनका ओडोर चेंज हो जाता है एसिडिक और बेसिक मीडियम में। तो ये जो सब्सटेंस होते हैं इन्हें ऑल्फैक्टरी इंडिकेटर कहते हैं। तो मतलब कि हम किसी सब्सटेंस के एसिडिक या फिर बेसिक होने का पता किसी चीज़ के ओडोर से भी लगा सकते हैं। तो ऐसे सब्सटेंस जो कि अपना ओडोर चेंज कर देते हैं एसिडिक और बेसिक मीडिया में, उन सब्सटेंसेस को क्या कहते हैं, ऑल्फैक्टरी इंडिकेटर कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल अनियन और वनीला एक्सट्रैक्ट। नेक्स्ट अब हम बात कर लेते हैं reaction of acid and base की। मतलब कि जब एसिड और बेस आपस में रिएक्ट करते हैं तो क्या होता है और हमें क्या मिलता है। तो जब भी एसिड और बेस आपस में रिएक्ट करते हैं तो तब हमें सॉल्ट और वाटर मिलते हैं। फॉर एग्जांपल जैसे कि यहाँ पे हमारा बेस है सोडियम हाइड्रोक्साइड और एसिड हमने लिया है हाइड्रोक्लोरिक एसिड। तो जब ये दोनों आपस में रिएक्ट करते हैं तो तब हमें क्या मिलता है, सोडियम क्लोराइड और वाटर। और ये जो रिएक्शन है एसिड और बेस के बीच का, इस रिएक्शन को क्या कहते हैं, न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन कहते हैं। तो यहाँ से आपसे पूछा जा सकता है कि जो एसिड और बेस के बीच में रिएक्शन होता है उस रिएक्शन का नाम क्या है। तो इस रिएक्शन को कहते हैं न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन। और इसमें जो प्रोडक्ट निकलते हैं वो होता है सॉल्ट एंड वाटर। मतलब कि जब भी आप एसिड को बेस के साथ रिएक्ट करवाओगे तो as a resultant as a product आपको हमेशा सॉल्ट और वाटर ही मिलेंगे। नेक्स्ट अब हम देख लेते हैं कि जो मेटल कार्बोनेट है और जो मेटल हाइड्रोजन कार्बोनेट है वो एसिड के साथ कैसे रिएक्ट करते हैं। तो जो भी मेटल के कार्बोनेट्स हैं और जो हाइड्रोजन कार्बोनेट्स हैं ये सभी क्या करते हैं, एसिड के साथ रिएक्ट करते हैं और हमें सॉल्ट, कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर देते हैं। फॉर एग्जांपल जैसे कि आपका जो सोडियम कार्बोनेट हुआ, जब हम इसे एसिड के साथ रिएक्ट करते हैं, इस केस में जैसे कि हम इसे हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ रिएक्ट करवा रहे हैं तो ये हमें क्या देता है, सोडियम क्लोराइड, वाटर और कार्बन डाइऑक्साइड देते हैं। सिमिलरली जब हम सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट को एसिड के साथ रिएक्ट करवाते हैं तो तब भी हमें सॉल्ट, वाटर और कार्बन डाइऑक्साइड मिलते हैं।
इसी के साथ इन रिएक्शन में जो कार्बन डाइऑक्साइड गैस इवॉल्व होती है, जब हम इस गैस को कैल्शियम हाइड्रोक्साइड यानी कि जो लाइम वाटर है उसके थ्रू पास करवाते हैं तो तब हमें कैल्शियम कार्बोनेट और वाटर मिलते हैं। इसी के साथ एक और इम्पॉर्टेंट पॉइंट है कि जो लाइमस्टोन है, चौक है और मार्बल है, ये सभी क्या है, कैल्शियम कार्बोनेट की डिफरेंट डिफरेंट फॉर्म्स हैं। नेक्स्ट अब हम बात कर लेते हैं reaction of metallic oxide with acid. अब जो मेटल के ऑक्साइड होते हैं ये बेसिक नेचर के होते हैं, तो जब मेटल ऑक्साइड जो है वो एसिड के साथ रिएक्ट करते हैं तो तब ये हमें सॉल्ट और वाटर देते हैं। ठीक है, नेक्स्ट अब है कि reaction of non metallic oxide with base. अब जो नॉन मेटल के ऑक्साइड होते हैं वो एसिडिक नेचर के होते हैं, तो जब भी ये बेस के साथ रिएक्ट करते हैं तो तब ये हमें सॉल्ट और वाटर देते हैं। तो आपको याद रखना है कि जो मेटल के ऑक्साइड होते हैं वो बेसिक नेचर के होते हैं और जो नॉन मेटल के ऑक्साइड होते हैं वो एसिड नेचर के होते हैं। नेक्स्ट अब हम बात कर लेते हैं कि जब भी एसिड या फिर बेस को वाटर के साथ ऐड किया जाता है यानी कि डिसॉल्व किया जाता है तो तब क्या होता है। तो जब भी एसिड या फिर बेस को वाटर के साथ मिक्स किया जाता है तो क्या होता है, जो उनमें आयंस होते हैं उनकी कंसंट्रेशन कम हो जाती है। और ये जो प्रोसेस होता है जहाँ पर एसिड या फिर बेस को वाटर के साथ मिक्स किया जाता है, इस प्रोसेस को डाइल्यूशन कहते हैं। और हम कहते हैं कि यहाँ पे जो एसिड या फिर बेस है वो क्या है, अब डाइल्यूट हो गया है। और ये जो प्रोसेस है जहाँ पे हम एसिड या फिर बेस को वाटर के साथ मिक्स करते हैं यानी उसमें डिसॉल्व करते हैं, ये बहुत ज़्यादा एक्सोथर्मिक होता है। एक्सोथर्मिक का मतलब है कि यहाँ पे बहुत ज़्यादा हीट रिलीज़ होती है। तो आपको याद रखना है कि आपको क्या करना है, वाटर में जो एसिड या फिर बेस है उसे धीरे-धीरे ऐड करना है।
नेक्स्ट अब हम बात कर लेते हैं पीएच स्केल की।
जो पीएच स्केल है यह ऐसा स्केल होता है जिससे किसी भी सॉल्यूशन में हाइड्रोजन आयन की कंसंट्रेशन को मेज़र किया जाता है। मतलब कि ऐसा स्केल जिसके माध्यम से हाइड्रोजन आयन की कंसंट्रेशन को मापा जाता है उसे पीएच स्केल कहा जाता है। इसमें जो पी होता है उसे पोटेंश कहा जाता है और इसका अर्थ पावर होता है। और जो पीएच स्केल है यह ज़ीरो से चौदह तक होती है। मतलब कि इस स्केल पर हम ज़ीरो से चौदह तक के पीएच को मेजर कर सकते हैं, उसे माप सकते हैं। और ऐसा सॉल्यूशन जिसका पीएच सेवन हो उसे न्यूट्रल सॉल्यूशन कहा जाता है। और ऐसा सॉल्यूशन जिसका पीएच सात से कम हो उसे एसिडिक सॉल्यूशन, और ऐसा सॉल्यूशन जिसका पीएच सात से ज़्यादा हो उसे बेसिक सॉल्यूशन कहा जाता है। तो जो आपकी पीएच स्केल है वो ज़ीरो से चौदह तक होती है और जो सेवन होता है वो न्यूट्रल सॉल्यूशन का पीएच होता है। और जो सात से कम का पीएच होता है वो एसिडिक सॉल्यूशन का होता है और सात से ज़्यादा जिनका पीएच होता है वो बेसिक सॉल्यूशन होते हैं। मतलब कि यदि किसी का पीएच तीन है तो इसका मतलब है कि वो एक एसिडिक सॉल्यूशन है।
और यदि किसी का पीएच 8 है तो इसका मतलब है कि वह बेसिक सॉल्यूशन है। और यदि किसी सॉल्यूशन का पीएच 7 हो तो इसका मतलब है कि वो एक न्यूट्रल सॉल्यूशन है। चलिए अब हम कुछ सॉल्यूशन और उनके पीएच को जान लेते हैं कि उनका पीएच क्या होता है। तो जो गैस्ट्रिक जूस है उसका पीएच 1.4, लेमन जूस का 2.5, विनेगर का 4.0, टोमेटो जूस का 4.1, यूरिन का 4.8, कॉफ़ी का 5.0 और जो आपका सॉफ्ट ड्रिंक है उसका पीएच 6.0 होता है। इसी के साथ जो सलाइवा है उसका पीएच 6.5, मिल्क का 6.5 और जो प्योर वाटर है उसका पीएच 7 होता है। मतलब कि जो प्योर वाटर है वो एक न्यूट्रल सॉल्यूशन होता है। और जो ब्लड है उसका पीएच 7.4, सी वाटर का 8.5 और जो टूथपेस्ट है उसका 9.0 और जो मिल्क ऑफ मैग्नीशिया यानी जो मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड है उसका पीएच 10.5 होता है। नेक्स्ट अब हम बात कर लेते हैं इम्पोर्टेंस ऑफ पीएच की। तो जो हमारी बॉडी होती है वो 7.0 से 7.8 की जो पीएच रेंज होती है उसके बीच में काम करती है। और जब रेन वाटर का पीएच 5.6 से कम हो जाता है तब हम उसे एसिड रेन कहते हैं। नेक्स्ट अब हम बात कर लेते हैं pH in our digestive system की। तो इसके बारे में हमने पहले भी बात की है कि जो हमारा स्टमक होता है उसमें हाइड्रोक्लोरिक एसिड होता है जो कि खाने को पचाने में हमारी हेल्प करता है। लेकिन यदि इसकी मात्रा ज़्यादा हो जाती है तब हमें अपाचन की दिक्कत आ जाती है। और इससे राहत पाने के लिए हम एंटासिड जैसे मिल्क ऑफ मैग्नीशिया यानी जो मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड होता है उसका इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि जो एसिड और बेस होते हैं ये एक दूसरे के इफेक्ट को न्यूट्रलाइज करते हैं। तो इस केस में जो मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड होता है यानी कि जो मिल्क ऑफ मैग्नीशिया है यह हाइड्रोक्लोरिक एसिड के इफेक्ट को न्यूट्रलाइज करता है। नेक्स्ट अब हम बात कर लेते हैं कि जो पीएच चेंज है वो टूथ डिके का कारण भी होता है। जब मुंह का पीएच 5.5 से कम हो जाता है तो तब टूथ डिके होना शुरू हो जाता है। ऐसा इस वजह से होता है क्योंकि जो हमारा माउथ है उसमें बैक्टीरिया प्रेजेंट होते हैं और खाना खाने के बाद मुंह में जो थोड़ा बहुत खाना रह जाता है ये उसको डिग्रेड करके एसिड प्रोड्यूस करते हैं। और यदि मुंह का जो पीएच है वो 5.5 से कम हो जाता है तब क्या होता है, टूथ डिके होना शुरू हो जाता है। तो यदि हमें दांतों को बचाना है तो इसके लिए हमें खाना खाने के बाद हमेशा मुंह को साफ करना चाहिए और जो टूथपेस्ट होती है इसका इस्तेमाल भी इसीलिए किया जाता है क्योंकि जो टूथपेस्ट होती है वो बेसिक होती है और जब हम इससे अपने दांतों को क्लीन करते हैं तो ये जो एक्सेस एसिड होता है उसके इफेक्ट को न्यूट्रलाइज करती है।
इसी के साथ एक और इम्पॉर्टेंट पॉइंट है कि जो टूथ एनिमल है वो कैल्शियम हाइड्रोक्सीपेटाइट से बना होता है, जो कि बॉडी का हार्डेस्ट सब्सटेंस है, मतलब कि सबसे हार्ड सब्सटेंस है। नेक्स्ट, अब हम कुछ एसिड और उनके नेचुरल सोर्सेज को देख लेते हैं। तो जो एसिटिक एसिड है वो विनेगर से, सिट्रिक एसिड आपका ऑरेंज और लेमन में, टार्टरिक एसिड आपका टैमरिन में, ऑक्सैलिक एसिड टोमेटो में, और जो लैक्टिक एसिड है वो कर्ड में, और जो मिथेनोइक एसिड है वो नेटल स्टिंग में, और जो आपकी एंट स्टिंग होती है उसमें भी मिथेनोइक एसिड होता है। नेक्स्ट, अब हम बात कर लेते हैं पीएच ऑफ सॉल्ट की। तो हमें पता है कि जब एसिड और बेस आपस में रिएक्ट करते हैं तब हमें सॉल्ट मिलता है। तो जो स्ट्रॉन्ग एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस का सॉल्ट होता है वो न्यूट्रल होता है। न्यूट्रल होने का मतलब है कि उसका जो पीएच होता है वो सेवन होता है। और जो स्ट्रॉन्ग एसिड और वीक बेस का सॉल्ट होता है वो एसिडिक होता है, मतलब कि उसका जो पीएच है वो सात से कम है। और जो स्ट्रॉन्ग बेस और वीक एसिड का सॉल्ट होता है वो बेसिक होता है, मतलब कि उसका जो पीएच है वो सात से ज़्यादा होता है। नेक्स्ट, अब हम बात कर लेते हैं कि जो कॉमन सॉल्ट है यानी जो सोडियम क्लोराइड है उसका इस्तेमाल एज अ रॉ मटेरियल, मतलब कि और केमिकल्स को बनाने में इसका इस्तेमाल किस तरह से किया जाता है और इससे क्या-क्या बनाया जाता है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे सोडियम हाइड्रोक्साइड यानी NaOH की। तो जब सोडियम क्लोराइड के एक्वस सॉल्यूशन से इलेक्ट्रिसिटी को पास कराया जाता है तो तब वो सोडियम हाइड्रोक्साइड में डिकम्पोज हो जाती है। और ये जो प्रोसेस होता है इस प्रोसेस को क्लोर एल्कली प्रोसेस कहा जाता है। इसी के साथ एक और इम्पॉर्टेंट पॉइंट कि जो सोडियम क्लोराइड का एक्वस सॉल्यूशन होता है उसे ब्राइन कहा जाता है। तो आप देख सकते हैं कि जब सोडियम क्लोराइड के एक्वस सॉल्यूशन से इलेक्ट्रिसिटी को पास कराया जाता है तो तब हमें सोडियम हाइड्रोक्साइड, क्लोरीन और हाइड्रोजन मिलते हैं। हमने अभी देखा कि जब सोडियम क्लोराइड के एक्वस सॉल्यूशन से इलेक्ट्रिसिटी को पास कराया जाता है तो तब हमें सोडियम हाइड्रोक्साइड और इसके साथ क्लोरीन गैस और हाइड्रोजन गैस मिलती है। तो यहाँ पर जो हमें क्लोरीन गैस मिलती है इसका इस्तेमाल ब्लीचिंग पाउडर की मैन्युफैक्चरिंग में किया जाता है। तो जब यह क्लोरीन गैस स्लेक्ड लाइम यानी कैल्शियम हाइड्रोक्साइड के साथ रिएक्ट करती है तो तब हमें ब्लीचिंग पाउडर मिलता है। और ये जो ब्लीचिंग पाउडर है इसका इस्तेमाल कॉटन की ब्लीचिंग में और टेक्सटाइल इंडस्ट्री में किया जाता है। इसी के साथ इसका इस्तेमाल लॉन्ड्री में भी होता है।
और बहुत सारी केमिकल इंडस्ट्रीज़ में इसका इस्तेमाल ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के रूप में भी किया जाता है। और जो पीने का पानी होता है उसको जर्म से फ्री करने के लिए भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। नेक्स्ट, अब हम बात कर लेते हैं बेकिंग सोडा की। बेकिंग सोडा से हम सभी फैमिलियर हैं क्योंकि इसका इस्तेमाल कुकिंग में भी किया जाता है। जो बेकिंग सोडा है इसका chemical name sodium hydrogen carbonate होता है। तो जब sodium chloride, water, carbon dioxide और अमोनिया आपस में रिएक्ट करते हैं तो तब हमें अमोनियम क्लोराइड और सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट मिलता है, मतलब कि बेकिंग सोडा प्राप्त होता है। और जब सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट को हीट किया जाता है तो तब हमें सोडियम कार्बोनेट, वाटर और कार्बन डाइऑक्साइड मिलते हैं। नेक्स्ट, अब हम बात कर लेते हैं बेकिंग सोडा के यूजेस की। तो जो बेकिंग सोडा है उसका इस्तेमाल बेकिंग पाउडर बनाने के लिए किया जाता है। जो बेकिंग पाउडर है यह मिक्सचर होता है बेकिंग सोडा यानी जो सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट है और कोई माइल्ड एडिबल एसिड जैसे कि टार्टरिक एसिड हो गया, इनका जो मिक्सचर होता है उसे बेकिंग पाउडर कहा जाता है। तो मतलब कि जो सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट है उसका इस्तेमाल बेकिंग पाउडर बनाने के लिए भी किया जाता है। इसी के साथ इसका इस्तेमाल एंटासिड में भी किया जाता है। यह हमारे स्टमक में जो एक्सेस एसिड होता है उसके इफेक्ट को न्यूट्रलाइज करता है और हमें पेन और इरिटेशन से राहत मिलती है। इसी के साथ इसका इस्तेमाल सोडा एसिड फायर एक्सटिंग्विशर्स में भी किया जाता है। नेक्स्ट, अब हम बात कर लेते हैं वॉशिंग सोडा की। तो हमने भी बात की थी कि जब सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट को हीट किया जाता है तो तब हमें सोडियम कार्बोनेट मिलता है और जब इसकी रिक्रिस्टलाइजेशन होती है तो तब हमें वॉशिंग सोडा मिलता है। ये जो वॉशिंग सोडा है इसका इस्तेमाल ग्लास, सोप और पेपर इंडस्ट्रीज़ में किया जाता है। इसी के साथ इसका इस्तेमाल सोडियम कंपाउंड्स जैसे कि बोरेक्स हो गया, इनकी मैन्युफैक्चरिंग में किया जाता है और इसका इस्तेमाल क्लीनिंग एजेंट के रूप में भी किया जाता है। और जो वाटर की परमानेंट हार्डनेस होती है उसको रिमूव करने के लिए भी वॉशिंग सोडा का इस्तेमाल किया जाता है। नेक्स्ट, अब हम बात कर लेते हैं प्लास्टर ऑफ पेरिस की। तो जब जिप्सम को 373 केल्विन पे हीट किया जाता है तो तब यह अपने वाटर मॉलिक्यूल्स को लूज कर देता है और हमें कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट यानी कि प्लास्टर ऑफ पेरिस मिलता है। और ये जो प्लास्टर ऑफ पेरिस होता है ये वाइट पाउडर होता है और जब इसे वाटर के साथ मिक्स किया जाता है तो यह जिप्सम में चेंज हो जाता है। तो मतलब कि जब आपका प्लास्टर ऑफ पेरिस वाटर के साथ रिएक्ट करता है तो यह जिप्सम में चेंज हो जाता है। और जब जिप्सम को हीट किया जाता है 373 केल्विन पर तो ये अपने वाटर मॉलिक्यूल्स को लूज करता है और हमें प्लास्टर ऑफ पेरिस यानी कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट प्राप्त होता है। जो प्लास्टर ऑफ पेरिस है इसका इस्तेमाल टॉयज बनाने के लिए, डेकोरेशन का सामान बनाने के लिए और जो सरफेस होती है उसे स्मूथ बनाने के लिए किया जाता है। इसी के साथ इसका इस्तेमाल डॉक्टर के द्वारा प्लास्टर के रूप में भी किया जाता है। मतलब कि जब कोई बोन फ्रैक्चर होती है तो डॉक्टर इसका इस्तेमाल एज अ प्लास्टर करते हैं ताकि उसे सपोर्ट दे सके, ताकि वो सही पोजीशन में रहे। नेक्स्ट अब हम बात कर लेते हैं मेटल्स और नॉन मेटल्स की, यानी धातु और अधातुओं की। सबसे पहले हम बात करेंगे मेटल्स की, यानी धातुओं की। तो जो मेटल होते हैं वो हार्ड होते हैं, यानी कि कठोर होते हैं और लस्चरस होते हैं। लस्चरस का मतलब है कि वो चमकीले होते हैं। अब ऐसा नहीं है कि सभी मेटल की जो हार्डनेस है वो सेम होगी। जो मेटल की हार्डनेस है ये मेटल टू मेटल वेरी करती रहेगी। मतलब कि कुछ मेटल हो सकता है बहुत ज़्यादा हार्ड हो और कुछ हो सकता है कि कम हार्ड हो। तो जो हार्डनेस है वो क्या है, मेटल टू मेटल वेरी करती है। इसी के साथ जो मेटल होते हैं वो मैलिएबल होते हैं। मैलिएबल का मतलब है कि इन्हें पीट कर यानी पीट पीट कर इन्हें पतली चादरों यानी जो थिन शीट्स होती हैं उनमें कन्वर्ट किया जा सकता है। इसी के साथ जो मेटल होते हैं वो डक्टाइल भी होते हैं। डक्टाइल का मतलब है कि इन्हें पतली लंबी तारों में कन्वर्ट किया जा सकता है। फॉर एग्जांपल जो आपका गोल्ड है वो सबसे ज़्यादा डक्टाइल मेटल है। जो एक ग्राम गोल्ड होता है इससे हम लगभग दो किलोमीटर लंबी तार बना सकते हैं। तो यहाँ पे एक और इम्पोर्टेंट पॉइंट आपको मिल जाता है कि सबसे डक्टाइल मेटल कौन सा है, गोल्ड है। नेक्स्ट प्रॉपर्टी है कि जो मेटल होते हैं वो सोनरस होते हैं। सोनरस का मतलब है कि जब भी ये हार्ड सरफेस के साथ टकराएंगे तो क्या होगा, साउंड प्रोड्यूस होगी। इसी के साथ जो मेटल होते हैं ये बहुत अच्छे कंडक्टर होते हैं हीट के। फॉर एग्जांपल जो आपका सिल्वर है या कॉपर है ये सबसे ज़्यादा अच्छे कंडक्टर होते हैं हीट के। इसी के साथ ही इलेक्ट्रिसिटी के भी अच्छे कंडक्टर होते हैं। आपके पास बहुत सारे मेटल के एग्जाम्पल भी दिए हुए हैं, जैसे कि आयरन, कॉपर, एल्यूमिनियम, मैग्नीशियम, ये सारे क्या हैं आपके पास धातुएं हैं। तो धातुओं की प्रॉपर्टीज़ हमारे पास हो गई कि ये हार्ड होती हैं, लस्ट्रस होती हैं, मैलिएबल होती हैं, डक्टाइल होती हैं, सोनरस होती हैं और हीट और इलेक्ट्रिसिटी की अच्छी चालक होती हैं, यानी कि अच्छी कंडक्टर होती हैं। नेक्स्ट अब हम बात कर लेते हैं नॉन मेटल की, यानी अधातुओं की। तो जो नॉन मेटल होते हैं यानी जो अधातुएं होती हैं वो नॉन लस्ट्रस होती है। नॉन लस्ट्रस का मतलब है कि वो चमकीली नहीं होती है। इसी के साथ जो नॉन मेटल होते हैं वो हीट और इलेक्ट्रिसिटी के कुचालक होते हैं, मतलब कि इंसुलेटर होते हैं। जैसे कि आपका कार्बन हो गया, सल्फर हो गया, फास्फोरस हो गया, ये आपके अधातुओं के एग्जाम्पल हैं। और जो नॉन मेटल होते हैं या तो फिर वो सॉलिड फॉर्म में होते हैं या फिर गैसेस फॉर्म में होते हैं। सिर्फ जो ब्रोमीन है ये एक एक्सेप्शन है, ये क्या है, लिक्विड फॉर्म में होती है। तो आपको पता होना चाहिए कि वो कौन सा नॉन मेटल है जो कि लिक्विड फॉर्म में होता है। तो ब्रोमीन ऐसा नॉन मेटल है जो कि लिक्विड फॉर्म में होता है।
नेक्स्ट, अब हम कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देख लेते हैं। तो हमारे पास जो भी मेटल है, जितने भी मेटल है, ये रूम टेम्परेचर पर सॉलिड फॉर्म में होते हैं, सिवाय मरकरी को। मरकरी एक एक्सेप्शन है इस केस में, मतलब कि मरकरी एक ऐसा मेटल है जो कि रूम टेम्परेचर पर लिक्विड फॉर्म में होता है। मरकरी को छोड़कर जितने भी हमारे पास मेटल है ये सभी रूम टेम्परेचर पर सॉलिड फॉर्म में एग्जिस्ट करते हैं। इसके अलावा जो गैलियम और सीजियम है, इनका जो मेल्टिंग पॉइंट होता है बहुत ज़्यादा लो होता है। तो यदि हम गैलियम और सीजियम को अपनी हथेली पे रखें तो ये क्या है, मेल्ट हो जाते हैं। जब हमने नॉन मेटल के बारे में जाना था तो उसमें हमने जाना था कि जो नॉन मेटल होते हैं वो नॉन लस्ट्रस होते हैं, लेकिन आयोडीन एक ऐसा नॉन मेटल है जो कि लस्ट्रस है, यानी कि चमकीला होता है। तो आपसे पूछा जा सकता है कि ऐसा कौन सा नॉन मेटल है जो कि लस्ट्रस है। तो आयोडीन एक ऐसा अधातु है, एक ऐसा नॉन मेटल है जो कि लस्ट्रस है। इसी के साथ जो कार्बन है वो एक ऐसा नॉन मेटल है जो कि डिफरेंट डिफरेंट फॉर्म में एग्जिस्ट करता है और इसकी जो फॉर्म्स होती हैं उन फॉर्म्स को हम एलोट्रोप्स कहते हैं। अब हम जान लेते हैं एलोट्रोप्स ऑफ कार्बन के बारे में, यानी कि कार्बन की डिफरेंट डिफरेंट फॉर्म्स के बारे में। तो ये एग्जिस्ट करती है डायमंड की फॉर्म में, ग्रेफाइट की फॉर्म में। जो डायमंड है ये हार्डेस्ट नेचुरल सब्सटेंस है, मतलब कि ये क्या है, सबसे कठोर प्राकृतिक सब्सटेंस है। अब अभी हमने बात की थी कि जो कार्बन है वो क्या है, एक नॉन मेटल है। और जो नॉन मेटल क्या होते हैं, वो क्या करते हैं, जो हीट या फिर इलेक्ट्रिसिटी होती है उसके कुचालक होते हैं। लेकिन ये जो एलोट्रोप है, यानी एक फॉर्म है कार्बन की ग्रेफाइट, ये क्या है, इलेक्ट्रिसिटी की अच्छी कंडक्टर है। इसी के साथ जो एल्कली मेटल है, फॉर एग्जांपल लिथियम हो गया, सोडियम हो गया, पोटेशियम हो गया, ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है कि इन्हें हम नाइफ से काट सकते हैं। इससे पहले हमने देखा था कि जो मेटल होते हैं वो क्या होते हैं, हार्ड होते हैं। लेकिन हम देख सकते हैं कि कुछ ऐसे भी मेटल होते हैं जो इतने सॉफ्ट होते हैं कि हम उन्हें नाइफ के थ्रू काट सकते हैं। तो ये सारे पॉइंट आपको अच्छे से याद होने चाहिए कि कहाँ पे कौन सी एक्सेप्शन है, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। नेक्स्ट अब हम बात कर लेते हैं reaction of metal with oxygen, मतलब कि जब मेटल ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करते हैं तो तब क्या होता है। तो जब भी मेटल ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करते हैं तब हमें मेटल ऑक्साइड मिलते हैं। फॉर एग्जांपल जब आपका कॉपर जो है ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करता है तब हमें क्या मिलता है, कॉपर ऑक्साइड मिलता है। और जो मेटल के ऑक्साइड होते हैं वो हमने पहले भी बात की थी कि जो मेटल के ऑक्साइड होते हैं यानी कि जो मेटेलिक ऑक्साइड होते हैं वो क्या होते हैं, बेसिक नेचर के होते हैं। जैसा कि मैंने अभी कहा कि जो मेटल के ऑक्साइड होते हैं वो बेसिक नेचर के होते हैं, तो दूसरी तरफ जो नॉन मेटल के ऑक्साइड होते हैं, मतलब कि जब नॉन मेटल मेटल के साथ रिएक्ट करते हैं तो क्या होता है, नॉन मेटल के ऑक्साइड बनते हैं। और ये जो नॉन मेटल के ऑक्साइड होते हैं ये क्या होते हैं, एसिडिक इन नेचर होते हैं। नेक्स्ट अब हम बात कर लेते हैं एम्फोटेरिक ऑक्साइड की। तो मेटल के कुछ ऐसे भी ऑक्साइड होते हैं जो कि एसिड और बेस दोनों के साथ रिएक्ट करते हैं। तो ऐसे मेटल के ऑक्साइड जो कि एसिड और बेस दोनों के साथ रिएक्ट करते हैं और सॉल्ट और वाटर प्रोड्यूस करते हैं, उन मेटल ऑक्साइड्स को क्या बोलते हैं, एम्फोटेरिक ऑक्साइड्स बोलते हैं। जैसे कि आपका एल्यूमिनियम ऑक्साइड हो गया और जिंक ऑक्साइड हो गया। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जो आपका एल्यूमिनियम ऑक्साइड है, जब वो एसिड या फिर बेस के साथ रिएक्ट करता है तब हमें क्या मिलता है, सॉल्ट और वाटर मिलते हैं। और ये जो ऑक्साइड होते हैं जो कि दोनों के साथ रिएक्ट करते हैं, एसिड के साथ भी बेस के साथ भी, उन मेटल ऑक्साइड को हम क्या कहते हैं, एम्फोटेरिक ऑक्साइड्स कहते हैं। अब हमारे पास कुछ ऐसे भी मेटल हैं जैसे कि आपका पोटेशियम हो गया, सोडियम हो गया। यदि हम इसे खुले में रखते हैं तो ये क्या करते हैं, ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट कर लेते हैं और एकदम से आग पकड़ लेते हैं। तो इसलिए हम ये जो पोटेशियम हो गया, सोडियम हो गया, इन्हें हम केरोसिन ऑयल में डुबो कर रखते हैं। तो आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि जो सोडियम है या फिर पोटेशियम है इसे किस में डुबो कर रखा जाता है, तो इसे रखा जाता है केरोसिन ऑयल में डुबोकर। नेक्स्ट अब हम बात कर लेते हैं एनोडाइजिंग। तो एनोडाइजिंग एक ऐसा प्रोसेस है जहाँ पे कि थिक ऑक्साइड लेयर बनती है एल्यूमिनियम की। मतलब जब भी एल्यूमिनियम जो है वो एयर के साथ एक्सपोज होता है तो क्या होता है, ऑक्साइड की एक पतली सी लेयर बन जाती है। तो इसी टेक्निक का इस्तेमाल किया जाता है चीज़ों को फर्दर क्या है, कोरोजन से बचाने के लिए। नेक्स्ट अब हम बात कर लेते हैं रिएक्शन विद वाटर की। मतलब कि जब मेटल जो है वो वाटर के साथ रिएक्ट करते हैं तो तब क्या होता है। तो जब भी मेटल वाटर के साथ रिएक्ट करता है तो तब मेटल ऑक्साइड बनते हैं और साथ में हाइड्रोजन गैस बनती है। और ये जो मेटल ऑक्साइड होता है वाटर के साथ रिएक्ट करता है और क्या बनाता है, मेटल हाइड्रोक्साइड बनाता है। अब ये जो सोडियम और पोटेशियम जैसे मेटल है ये बहुत ज़्यादा वॉयलेंटली रिएक्ट करते हैं कोल्ड वाटर के साथ। मतलब कि इस रिएक्शन में जो हाइड्रोजन गैस निकलती है वो एकदम से आग पकड़ लेती है। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि जो आपका पोटेशियम है जब ये वाटर के साथ रिएक्ट करता है तो ये बनाता है पोटेशियम हाइड्रोक्साइड और साथ में हाइड्रोजन गैस। इसी के साथ क्या है, वो हीट एनर्जी रिलीज होती है। अब क्या है, यहाँ पे हीट एनर्जी रिलीज हो रही है तो क्या है, ये एक एक्सोथर्मिक रिएक्शन है। अब ये जो रिएक्शन है ये इतना ज़्यादा वॉयलेंट होता है और एक्सोथर्मिक होता है, मतलब कि इसमें बहुत ज़्यादा हीट एनर्जी रिलीज होती है, तो यहाँ पे जो हाइड्रोजन गैस बनती है ये क्या करती है, एकदम से आग पकड़ लेती है। ये जो मैग्नीशियम है ये कोल्ड वाटर के साथ रिएक्ट नहीं करती है, ये रिएक्ट करती है हॉट वाटर के साथ और बनाती है मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड और हाइड्रोजन। और ये क्या है, फ्लोट करना शुरू कर देती है क्योंकि जो हाइड्रोजन गैस के बबल होते हैं ये इसकी सरफेस पर चिपके होते हैं। इसके अलावा एल्यूमिनियम, जिंक, आयरन जैसे जो मेटल है ये ना तो ठंडे पानी के साथ रिएक्ट करते हैं और ना ही ये हॉट वाटर के साथ रिएक्ट करते हैं। ये रिएक्ट करते हैं स्टीम के साथ और ये बनाते हैं मेटल ऑक्साइड और उसके साथ हाइड्रोजन गैस। तो जो मेटल है जब भी ये वाटर के साथ रिएक्ट करते हैं तो हमेशा क्या बनाएंगे, मेटल ऑक्साइड बनाएंगे और उसके साथ क्या बनाएंगे, वो हाइड्रोजन बनाएंगे।
नेक्स्ट अब हम कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देख लेते हैं कि जो आपका सोडियम मेटल है ये बहुत ज़्यादा रिएक्टिव होते हैं, इसलिए हम इन्हें कैरोसिन में डुबोकर रखते हैं। हमने पहले भी बात की थी कि यदि हम सोडियम को खुले में रखेंगे तो वो एकदम से रिएक्ट करेगा और आग पकड़ लेगा। इसके अलावा जो फॉस्फोरस जैसे नॉन मेटल होते हैं वो क्या होते हैं, जब वो एयर के कांटेक्ट में आते हैं तो ये बहुत ज़्यादा रिएक्टिव होते हैं, इसलिए हम इन्हें वाटर में स्टोर करके रखते हैं क्योंकि ये वाटर के साथ रिएक्ट नहीं करते हैं। नेक्स्ट अब हम बात कर लेते हैं रिएक्शन विद एसिड्स की। तो जब मेटल एसिड के साथ रिएक्ट करते हैं तो वो हाइड्रोजन गैस प्रोड्यूस करते हैं जो कि पॉप साउंड के साथ बर्न हो जाती है। नेक्स्ट अब हम बात कर लेते हैं एक्वारेजिया की। तो जो एक्वारेजिया है वो मिक्सचर होता है कंसनट्रेटेड हाइड्रोक्लोरिक एसिड का और नाइट्रिक एसिड का, और हम जिस रेशो में इन्हें मिक्स करते हैं वो रेशो होती है थ्री रेशो वन। जो एक्वारेजिया है ये बहुत ज़्यादा कोरोसिव होता है कि इवन ये गोल्ड और प्लेटिनम को भी डिसॉल्व कर देता है। तो आपको पता होना चाहिए कि एक्वारेजिया किन चीज़ों का मिक्सचर होता है और इन्हें कितनी रेशो में लिया जाता है, क्योंकि ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही। यदि आपको कुछ डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो। Thank you.